Hello everyone, welcome to MPPSC study channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Madhya Pradesh ka itihaas. मध्य प्रदेश के इतिहास में हम देखेंगे पाषाण से वैदिक काल तक। मध्य प्रदेश के इतिहास में पाषाण से वैदिक काल के बारे में जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Madhya Pradesh ka itihaas. मध्य प्रदेश के इतिहास का प्रारंभ पाषाण युग Stone एज से होता है। मध्य प्रदेश का जो इतिहास है, मध्य प्रदेश के इतिहास का प्रारंभ पाषाण युग Stone एज से होता है। पाषाण युग Stone एज बोलते हैं। इस युग में मानव जानवरों की भांति जंगलों, पर्वतों और नदी घाटियों में विचरण करता था। पाषाण युग में मानव जानवरों की भांति जंगलों में, पर्वतों में और नदी घाटियों में विचरण करता था। आगे देखते हैं, एक कंदमूल, फल और पशुओं के शिकार द्वारा भोजन प्राप्त करते थे। विद्वानों ने पाषाण युग को तीन भागों में विभाजित किया है। तो जो हमारे पुराने समय के लोग थे वो उनका भोजन हमको कई बार जैसे हड़प्पा संस्कृति हो गई या कोई भी संस्कृति हो गई, उसमें प्राप्त होने वाले लोगों को देखा जाता है कि वे कंदमूल, फल खाया करते थे। भोजन को पकाना तो लोगों ने बाद में सीखा। पशुओं के शिकार द्वारा भोजन प्राप्त करते थे। और विद्वानों ने भी जो पाषाण युग है, जो हमारा इस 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 पाषाण युग को तीन भागों में बांटा था, लेकिन उसके बाद जब तीन भागों में बांटा था, लेकिन उसके बाद जब नए और लोग आए तो उन्होंने एक दो काल और ऐड कर दिए। तो टोटल की बात करें तो विभाजित किया ये निम्न है। आगे देखते हैं पाषाण युग। टोटल की बात करें तो सबसे पहला पॉइंट आएगा पुरा पाषाण काल। पुरा पाषाण काल, उसके बाद मध्य पाषाण काल, उसके बाद उत्तर पाषाण काल, उसके बाद नव पाषाण काल और लास्ट में क्या आएगा, ताम्र पाषाण युग। ताम्र पाषाण युग। पाषाण युग की बात करें तो पाषाण का मतलब क्या होता है, पत्थर। पाषाण का मतलब क्या होता है, पत्थर। पुरा पाषाण काल देखें तो पुरा पाषाण काल सबसे पुराना, जहां पर हमको एविडेंस मिलते हैं कि कुछ ना कुछ लोगों ने पत्थरों पर लिखा, कुछ ना कुछ जहां पर कुछ ऐसी चीजें मिली पुरा पाषाण काल में। उसके बाद मध्य पाषाण काल, उसके बाद उत्तर पाषाण काल, उसके बाद नव पाषाण युग, फिर लास्ट में आता है ताम्र पाषाण युग। मध्य प्रदेश में जितना भी युग का वर्णन मिला हुआ है, सबसे ज्यादा चीजें मिली हैं वो ताम्र पाषाण काल से। ताम्र का मतलब होता है तांबा। ताम्र का मतलब क्या होता है, तांबा। तो मध्य प्रदेश में जितनी भी युग का वर्णन मिला हुआ है, सबसे ज्यादा चीजें मिली हैं ताम्र पाषाण काल से। आगे देखते हैं फर्स्ट है पुरा पाषाण काल। पुरा पाषाण काल देख लेते हैं। इस काल के औजार बिना बैट के होते थे, हस्त कुठार हैंड टूल्स प्रमुख था। तो पूरा पाषाण काल में इस काल के औजार थे वो बिना बैट के होते थे, बिना बैट के औजार हुआ करते थे। बिना बैट के जानते हो क्या होता है? बैट होता है हत्था। क्या होता है? हत्था इस होते थे और हस्त कुठार हैंड टूल्स प्रमुख था इसमें से। इसके अलावा खुरचनी, मुष्टि कुठार तथा क्रोड आदि प्रमुख औजार हैं। प्रमुख औजार हैं। मध्य प्रदेश में अभी तक अग्नि, कुंडाला, गौर, चंबल, नर्मदा, रेतम, लोनार, बाघ, विला, धसान, परियत, पार्वती, बैनगंगा, बीना, बेतवा, अंसौर, गंजई, मुनि, मचीकुंदा, सोन तथा हिरन आदि नदी घाटियों में पाषाण काल के अवशेष पाए जाते हैं। तो मध्य प्रदेश में अभी तक इतनी जगह पर पाषाण काल के अवशेष पाए जाते हैं। नदी घाटियों में पाषाण काल के अवशेष पाए जाते हैं। देखते हैं, यहाँ प्राप्त अवशेषों के आधार पर कहा जा सकता है कि मनुष्य नदी घाटियों, कगारों, गुफाओं तथा कंदराओं आदि में निवास करता था। तो प्राप्त अवशेषों के आधार पर क्या कहा जाता है कि मनुष्य नदी घाटियों, कगारों, कगारों मतलब किनारों, गुफाओं तथा कंदराओं आदि में निवास करता था। खोजों से अभी तक जो पाषाण युगीन स्थल प्रकाश में आए हैं उनमें सीधी, शहडोल, सागर, पूर्व तथा पश्चिम निमाड़, मंदसौर, शाजापुर, इंदौर, जबलपुर, गुना, विदिशा, होशंगाबाद, छतरपुर, मंडला, नरसिंहपुर, रीवा, सिवनी, पन्ना, धार, सीहोर, रायसेन तथा राजगढ़ जिलों में प्राप्त हुए हैं। देखते हैं मध्य पाषाण काल। अब देखते हैं मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण युग में बनाए औजारों की कला पूर्व पाषाण युग की उत्तरी चरण के औजार बनाने की कला पर ही आधारित थी। तो मध्य पाषाण काल की जैसे पहले औजार बनाए गए उसमें थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट कर दिया गया। मध्य पाषाण युग में बनाए औजारों की कला पर पूर्व पाषाण युग की उत्तरी चरण के औजार बनाने की कला पर ही आधारित थी, परंतु इस युग के औजार में लघु परकता स्मॉलनेस को प्रश्रय दिया गया। मध्य पाषाण काल में लघु परकता स्मॉलनेस में की बहुत बड़े बड़े औजार हुआ करते थे। पहले बहुत बड़े बड़े औजार हुआ करते थे, उनको घिस के प्रॉपर शेप बना के छोटे छोटे औजार बनाने की कोशिश की गई, परंतु इस युग के औजार में लघु परकता स्मॉलनेस को प्रश्रय दिया गया। मध्य प्रदेश में चंबल, बेतवा, नर्मदा तथा इनकी सहायक नदियों की घाटियों की खोज में अनेक स्थल प्रकाश में आए हैं। तो ध्यान रखना, क्वेश्चन आएगा मध्य पाषाण काल के औजार किस जगह प्राप्त हुए हैं, तो वो हुए हैं चंबल, बेतवा, नर्मदा और सहायक नदियों पर। आगे देखते हैं, इनके अतिरिक्त जबलपुर, सागर, मंदसौर, सीधी, पूर्व तथा पश्चिम निमाड़, शहडोल, दमोह, सिवनी, रीवा, मंडला, छतरपुर, विदिशा, गुना, होशंगाबाद, नरसिंहपुर तथा उज्जैन आदि जिलों में मध्य पाषाण युग के औजार प्राप्त हुए हैं। आगे देखते हैं उत्तर पाषाण काल। अब देखते हैं उत्तर पाषाण युग। लघु परकता के कारण इस युग के औजारों को लघु औजार कहते हैं। उत्तर पाषाण काल लघु परकता के कारण इस युग के औजारों को लघु औजार कहते हैं। इस युग के औजारों में औजारों इस युग के औजारों में सलकोट, फलक, खुरचनी, बैधनी, समलंब, त्रिकोणों तथा अर्धचंद्रकार प्रमुख हैं। ये औजार जास्पर, चैल्सिडोना, क्वार्टस के बने पाए गए हैं। तो उत्तर पाषाण काल के औजार जास्पर, चैल्सिडोना, क्वार्टस के बने पाए गए हैं। आगे देखते हैं, खोज के दौरान मध्य प्रदेश के पूर्व निमाड़, शहडोल, मंदसौर, सीहोर, होशंगाबाद, रीवा, उज्जैन, जबलपुर, इंदौर, मंडला, छतरपुर, विदिशा, सागर, गुना, पन्ना, छिंदवाड़ा, रतलाम तथा धार जिले जिले में उत्तर पाषाण युगीन प्राप्त प्राप्त हुए हैं। आगे देखते हैं, इस युग में मानव शिकारों में प्राप्त विभिन्न पशुओं तथा मछली से जीविका चलाते थे। इस युग में मानव शिकारों में प्राप्त विभिन्न पशुओं तथा मछली से जीविका चलाते थे। इसमें मिट्टी के बर्तन, आभूषणों में मनके तथा सीप की बनी वस्तुओं का भी उपयोग करते थे। तो इसमें मिट्टी के बर्तन, आभूषणों में मनके तथा सीप की बनी वस्तुओं का भी उपयोग करते थे। Okay friends.